साथियों, आज जादी के इस अम्रित महोत्सों में, आज जब देश तिरंगे के रंग में रंगा हुआ है, तब कुछ ऐसा भी हुआ है, जिसकी तरफ देश का ध्यान दिलाना चाहता हूँ. हमारे वीर, स्वतंत्रा, सेनानियों को अप्मानित करने का, इस पवित्र अवसर को अपवित्र करने का प्रयास किया गया है, ऐसे लोगों की मानसिक्ता देश को भी समझना जरूरी है. हम जानते हैं, कभी कभी कोई मरीच, अपनी लंबी बिमारी के इलाज से ठक जाता है, निराश हो जाता है, अच्छे अच्छे डॉक्टरों से स्थरा लेने के बावजूद, जब उसे लाब नहीं होता, तो वो कितना ही पढ़ा लिखा क्यों नहों, अंद विश्वास की तरफ बढ़ने लग जाता है, वो जाड़ फूंक कराने लगता है, तोने तोटके पर, काले जादू पर विश्वास करने लगता है, ऐसे ही हमारे देश में भी कुछ लोग हैं, जो नकारत्वक्ता के भवर में फसे हुए हैं, निराशा में डुबे हुए हैं, सरकार के खिलाब जूट पर जूट बोलने के बाद भी, जनता जनार्दन ऐसे लोगों पर भरोसा करने को तैयार नहीं हैं, ऐसी हतासा में ये लोग भी अब काले जादू की तरब मुड़ते नजर आ रहे हैं, अभी हमने पांच अगस को देखा है कि कैसे काले जादू का, काले जादू को फ्रेलाने का वरपुर प्यास किया गया, ये लोग सोचते हैं कि काले कपड़े पहन कर उनकी निराशा हतासा का काल समाप्त हो जाएगा, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि वो कितनी ही जाड़ फुंग कर ले, कितना ही काला जादू कर ले, अंद विश्वास कर ले, जनता का विश्वास अब उन पर दोबारा कभी नहीं बन पाएगा, और मैं ये भी कहूंगा, कि इस काले जादू के फेर मैं, आजादी के अमरित महोचाव का अपमान न करें, तिरंगे का अपमान न करें. उच्ट alभने खिरंडान न का विश्वास कर ले, कितना है का अपमान न कर ले, जनता है करो का अभी है में, ये झाले रहमान का विश्वास का अपमान का अमान रहा है,